नमस्कार दोस्तों एक नहीं बल्कि सभी लोगों को यही कोशन रहता है कि जब हमारे ATM कार्ड एकस्पायर हो जाता है पूर जम्पल के लिए आप देख सकते हो मेरे हाथ पर एक ATM कार्ड जो कि मैं करेंटली इसको योज में ले रहा हूँ तो मान लेज़े इसकी जो एकस्पायर डेटो 31 मार्थ है 31 मार्थ को एकस्पायर हो जाएगा तो जैसा कि आप लोगों को पहले से पता है कि जब आपका ATM कार्ड एकस्पायर हो उससे पहले ही SBI Bank का आपके घर के अड्रेस पर एक न्यूँ ATM कार्ड भेज़ देता है हलाकि सभी logo का automatic से नहीं आता है किनकी logo का आता है इस पर मैं एक detail से video बना दिया हूँ पहले से वीडियो आपको end screen में या फिर मैं description में दे दूँगा तो आप देख सकते हो तो देखिए दोस्तों इनका question ही रहता है कि जो अभी अभी हमारे घर के डिस्पर नया ATM कार्ड आया है इसका pin क्या रहेगा क्या इसका pin वही रहेगा जो हमने अभी तक यूज में लेते आये मतलब जो हमने old ATM कार्ड यूज में लेते आये हैं वही pin इसमें काम करेगा या फिर नहीं करेगा तो दोस्तों मैं आपको बता देता हूँ कि आपका जो question है वो question ही गलत है आपका जो नया ATM कार्ड आया है उसका pin आप क्या रखना चाहते हो यह पूरी तरीके से आपके उपर depend करता है आप चाहो तो old वाला ही रख सकते हो और आप चाहो तो कोई भी four digit का नया बना सकते हो मतलब आपका जो नया ATM कार्ड आया है सबते पहले तो ATM मसीन में जाके उसको activate करना पड़ेगा और activate करने के बाद आप इसका कोई भी four digit pin रख सकते हो जो भी आपको सही लगता है या फिर अगर आपने पहले से net banking बना के रखा है तो आप net banking के थो भी इसका pin बना सकते हो नया ATM कार्ड किस वकार से activate करके और pin बनाते हैं वीडियो आपको डिस्क करने याबर मैं end screen में दे दूँगा तो आप वाला वीडियो देखके और सीख सकते हो और दूसरी बात आपके मन में ऐसा कॉस्टन रहता है कि जो ATM कार्ड नया वाला आता है इसका जो pin होता है वो पहले से बनके आता है तो मैं आपको बता देता हूँ पहले से बनके नहीं आता है आपको नया pin जनरेट करना पड़ता है और अगर आपके मन में अभी भी किसी बगार का कॉस्टन है मन में कोई डाउट हो तो आप मुझे कमेंट्स करके ज़रूर पूछ सकते हो चली मिलते हैं नेक्स वीडियों तब तक के लिए बहुत बहुत धन्नवाद